स्वागत है दोस्तों आप लोगों का मेरे इस नए video में। तो दोस्तों आज मेरे पास गाड़ी है hero hf deluxe. ये 2024 का मॉडल है। इस गाड़ी में चार वेरिएंट्स मिल जाते हैं। ये सेकंड टॉप वाला वेरिएंट है। कई सारे कलर ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप इस गाड़ी को धनतेरस या फिर दीपावली में लेने का प्लान कर रहे हैं, सोच रहे हैं, तो मैं आपको इस गाड़ी के विषय में कुछ जानकारी देने वाला हूँ, कुछ points बताने वाला हूँ, जिससे कि आपको आसानी हो जाएगी ये गाड़ी ख़रीदने में। आपको पता चल जाएगा कि ये गाड़ी आपको ख़रीदनी चाहिए या फिर नहीं ख़रीदनी चाहिए। जब भी कोई इंसान गाड़ी ख़रीदने के लिए जाता है तो उसके दिमाग में कई सारी चीज़ें चलती रहती हैं। सबसे पहली चीज़ होती है कि उसका बजट कितना है, उस बजट में कितने सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं मार्केट में, जितना उसका बजट है उसमें कितने cc का इंजन मिलने वाला है, कितनी पावर मिलने वाली है, comfort कैसा रहने वाला है, फीचर्स क्या-क्या मिलने वाले हैं। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आप लोगों को hf deluxe के विषय में बताने वाला हूँ कि ये गाड़ी अगर आपका बजट अस्सी हज़ार रुपये के आसपास है या फिर उससे भी कम है तो ये गाड़ी आपको ख़रीदनी चाहिए या फिर नहीं। तो सबसे पहला जो पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ वो है इस गाड़ी का बजट। अगर आपका बजट सत्तर हज़ार रुपये से लेकर पचासी हज़ार रुपये तक है तो ये आप गाड़ी ख़रीद सकते हैं, क्योंकि इसका जो बेस वेरिएंट आता है वो बहत्तर हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगा आपको ऑन रोड। अगर आपको कुछ और फीचर्स चाहिए तो आपको इससे ऊपर वाला वेरिएंट लेना पड़ेगा। तो बजट के मामले में भी ये गाड़ी सबसे बेस्ट रहेगी। इसके बाद जो दूसरी चीज़ आती है कि अस्सी हज़ार रुपये के बजट में या फिर सत्तर हज़ार रुपये के बजट में इंजन कैसा मिलने वाला है, तो आपको इस गाड़ी में सत्तानवे cc का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है। पावर की बात की जाए तो 8.2 पी एस की पावर प्रोड्यूस करता है और 8.5 एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। मतलब आपको परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक मिलने वाली है, क्योंकि ये फैमिली बाइक है तो आपको ज़्यादा तेज़ चलाना नहीं है, आराम से ही चलाना है, तो उसके लिए भी ये ठीक ठाक है। इसका जो इंजन है वो रिलायबल होता है, हीरो का इंजन है, काफ़ी ठीक ठाक रहता है। इसके बाद तीसरी चीज़ के विषय में बात करें तो वो है इस गाड़ी का माइलेज। सौ cc की गाड़ी होने के हिसाब से ये गाड़ी माइलेज कितना देगी, तो माइलेज में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि इस गाड़ी का जो माइलेज है वो सेवेंटी प्लस का है, कंपनी क्लेम करती है। साढ़े नौ लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। अगर आप इस गाड़ी के फ्यूल टैंक को एक बार फुल करा लेते हैं तो ये गाड़ी आपको 700 किलोमीटर के आसपास ले जाने वाली है। तो रेंज भी अच्छा है, माइलेज भी अच्छा है, तो इसमें आपको रेंज और माइलेज दोनों ही ठीक ठाक मिलने वाली है। इसके बाद जो चौथी चीज़ आती है वो है comfort. ये एक फैमिली बाइक है, फैमिली वाले चलाते हैं, तो इस गाड़ी में comfort कैसा मिलने वाला है, तो comfort भी ठीक ठाक है। इस गाड़ी की जो सीट हाइट है वो थोड़ा सा ऊंची है, 810 एम एम की है। और बात करें सीट की, तो सीट यहाँ पर आपको सिंगल सीट मिलने वाली है। इसकी कुशनिंग ठीक ठाक है, दो लोग आराम से बैठ सकते हैं, एक छोटा बच्चा भी आराम से बैठ सकता है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इसके बाद बात करते हैं इस गाड़ी के फीचर्स की, तो इस गाड़ी में आपको कई सारे फीचर्स ठीक ठाक मिलने वाले हैं। ये जो सामने आप वेरिएंट देख रहे हैं, इसमें आपको सेल्फ स्टार्ट और किक का ऑप्शन दोनों ही मिल जाते हैं एक साथ में। फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है ये गाड़ी। इस गाड़ी में दो स्टैंड मिलने वाले हैं, सिंगल स्टैंड, डबल स्टैंड।
तो सिंगल स्टैंड में आपका स्टैंड कटा फीचर दिया गया है, जब तक ये स्टैंड लगा रहेगा आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होने वाली है। सेफ्टी के लिए सारी गार्ड भी दिया गया है। बात करें इस गाड़ी के हेडलाइट की तो यहाँ पर आपको हेलोजन बल्ब मिलने वाला है। टेल लाइट भी आपको हेलोजन बल्ब में मिलने वाली है। इंडिकेटर भी आपको हेलोजन बल्ब में ही मिल जाते हैं। और पिलियन की सेफ्टी के लिए ग्रैब रेल भी दिया गया है। सिंगल एग्जॉस्ट पाइप मिल जाता है। बात करें ब्रेकिंग की तो यहाँ पर आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। रियर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक देखने के लिए मिल जाता है। फ्रंट में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक देखने के लिए मिल जाता है। इस वेरिएंट में आपको डिस्क देखने के लिए नहीं मिलेगा। फ्रंट और रियर दोनों जगह पे फुट रेस्ट मिल जाता है, रियर ब्रेक पैडल मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किक का भी ऑप्शन दिया गया है। सबसे लास्ट में बात करें कि ये गाड़ी आपको खरीदनी चाहिए या फिर नहीं खरीदनी चाहिए तो अगर आपका बजट कम है, सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये के बीच में है तो आप ये गाड़ी खरीद सकते हैं। आपको ज़्यादा पावर नहीं चाहिए तब भी आप ये गाड़ी खरीद सकते हैं। कंफर्ट यहाँ पर आपको ठीक मिल जाएगा, माइलेज ठीक मिल जाएगा, मतलब सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ठीक मिलने वाली हैं। तो अगर आप ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आराम से खरीद सकते हैं। तो अगर video पसंद आया तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।